हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का Doubtnut Learn and Fun class 10th के चैनल पे। हम हैं आपके Maths के भैया विवेक भैया, और हम पूछना चाहेंगे आप लोगों से कि आपका सारे के सारे, वैसे तो स्पेसिफिकली हम पूछना चाह रहे थे कि आज जो एसएसटी का पेपर था ना वो कैसा गया है, अच्छा गया ना सबका? भाई बढ़िया गया ना, अच्छे से प्रिपेयर किया बढ़िया तरीके से, ठीक है। बाकी सब पेपर्स भी ठीक ठाक गए होंगे, अच्छे गए होंगे, है ना। चलो ठीक है, अब सारे के सारे पेपर फिनिश हो गए, Maths बच गया, IT बच गया। बेसिकली मैक्सिमम बच्चों का Maths ही लास्ट पेपर होगा। तो भाई लास्ट पेपर की तो जो तैयारी होनी चाहिए वो धमाकेदार होनी चाहिए, झकास होनी चाहिए और कुछ ऐसी होनी चाहिए कि आपके full out of full marks आ जाएं। नहीं तो 90% तो कम से कम आने ही चाहिए, है ना। 90% तो मतलब मिनिमम क्राइटेरिया है ही, 90 आ जाए, 100 आ जाए, that is a very very good task. तो हम यही चीज फुलफिल करवाने के लिए आप लोगों को आज एक प्यारा सा सेशन देंगे, एक प्यारा सा गाइडेंस देंगे, जहां पे हम आप लोगों को बताएंगे कि किस तरीके से हम आप पे मेहनत करेंगे और आपको बाहुबली बनाएंगे, है ना। महिष्मती का बाहुबली क्या नाम था, साम्राज्य का क्या नाम था? अच्छा जरा कमेंट करके बताना क्या नाम था। माहिष्मती साम्राज्य, है ना, बाहुबली। चलो ठीक है, बाहुबली को ध्यान में रखते हुए बाहुबली प्रिपरेशन करेंगे, बाहुबली क्लासेस भी लगाएंगे, ठीक है। तो बच्चों आपका पेपर 11 तारीख को है, सभी को पता है, तो 4 दिन का गैप मिल रहा है आपको, 7, 8, 9 और 10। 7 तारीख को, 7 तारीख को मतलब आज 2 बजे फिलहाल हम आपके सामने हैं, सॉरी 4 बजे, है ना, तो आपके सामने है, बाकी कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। शाम के 6 बजे से लाइव क्लास स्टार्ट करेंगे, ये रिकॉर्डेड सेशन आपको मिलेगा। शाम के 6 बजे से हम क्लास स्टार्ट करेंगे और किस तरीके से क्लास होगी और किस हिसाब से क्लास होगी वो हम आप लोगों को अभी डिस्कस करेंगे और बताएंगे। एक प्यारा सा गाइडेंस और एक प्यारा सा धमाकेदार फोड़ू इलाज करेंगे आप लोगों का। क्यों? क्योंकि यार ऐसा है, English पढ़ी है, संस्कृत पढ़ी है, हिंदी पढ़ी है, फिर उसके बाद एसएसटी और Science भी पढ़ दी है, तो Maths पे ना वो धूल जम गई होगी, वो कपड़ा ऐसे ऐसे झटकना पड़ेगा, धूल हटानी पड़ेगी। तो वो धूल हटाने का काम हम कब करेंगे? वो धूल हटाने का काम हम करेंगे 6 बजे, आज शाम को 6 बजे करेंगे, जहां पे हम करवाने क्या वाले हैं टॉप 100 mcqs बेस्ड क्वेश्चंस। वैसे यहां 100 लिखा है, अगर आप बोलोगे तो यहां हम 100 प्लस प्लस कर देंगे, मोर देन 100 क्वेश्चंस होंगे mcqs बेस्ड क्वेश्चंस। ताकि देखो पहले mcqs क्वेश्चंस क्यों क्यों लेके आए, देखो ऐसा है 6 तारीख को हम 6 बजे, सॉरी 7 तारीख को 6 बजे ही अगर हम आप लोगों को चैप्टर पढ़ाना शुरू कर देंगे तो आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे, थोड़ा सा सारे के सारे चैप्टर्स की रिवीजन होनी चाहिए, है ना। थोड़े से चैप्टर ऐसे घूमने चाहिए ना दिमाग के सामने, हाँ भाई ये हमने पढ़ा था, पूरे साल विवेक भैया ने हमें पढ़ाया था, ऐसे ऐसे घूमेगा जब हम क्या करवाएंगे, 100 mcqs बेस्ड क्वेश्चंस करवाएंगे, ठीक है। हर एक चैप्टर से मैं बता देता हूं डिटेल में, अगर डिस्क्रिप्शन मांगो तो हर एक चैप्टर से कम से कम 5 क्वेश्चंस होंगे, कम से कम 5 हर एक चैप्टर से, चाहे वो प्रोबेबिलिटी हो, चाहे वो रियल नंबर हो, चाहे वो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हो, चाहे वो ट्रिग्नोमेट्री हो। अब ट्रिग्नोमेट्री में से तो 5 से ज्यादा ही होंगे, वो तो ऑब्वियस सी बात है, है ना। ट्रायंगल, ट्रायंगल में से भी 5 से ज्यादा होंगे, तो हर एक चैप्टर से 5 तो मिलेंगे, बाकी एडअप होते रहेंगे, वो एक्स चैप्टर के ऊपर डिपेंड करेगा। 70 क्वेश्चंस तो चैप्टर में से मिलेंगे, बाकी जैसे ट्रिग्नोमेट्री हो गया, ठीक है, वहां से आपको ज्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे, ट्रायंगल हो गया ज्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे, एपी हो गया ज्यादा, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री ज्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे, probability maximum number of questions वहां से आते हैं, वन वन मार्क्स के जो क्वेश्चंस आते हैं ना प्रोबेबिलिटी में से 2 क्वेश्चंस 3 क्वेश्चंस प्रोबेबिलिटी में से, क्वाड्रेटिक इक्वेशन 3-4 क्वेश्चंस आते हैं, 20 क्वेश्चंस mcqs बेस्ड क्वेश्चंस, मतलब इस क्लास में आपके 20 मार्क्स तो पक्का करवाने की कोशिश करेंगे, 20 मार्क्स पक्का। नेक्स्ट भाई अब आ जाते हैं 8 तारीख को। 8 तारीख को क्या होगा, जैसे कि आप देख भी पा रहे हो, 8 तारीख को 1 से लेके 7 चैप्टर, 1 से लेके 7 chapter real number, second chapter polynomial, third chapter आपका pairs of linear equation, fourth chapter quadratic equation, fifth chapter आपका, फिफ्थ चैप्टर क्या होता है AP, six chapter triangle and seventh chapter is coordinate geometry. इन सब चैप्टर की रिवीजन करेंगे, इन सब सारे के सारे चैप्टर्स को अच्छे से रिवाइज करेंगे, concept wise, formula wise and most importantly question wise, है ना। कौन सा क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन क्वेश्चन को किस तरीके से हम इंटरप्रेट करेंगे, कौन से क्वेश्चन को किस तरीके से हम सॉल्व करेंगे, डेप्थ में जाएंगे, ठीक है। फिर उसके बाद 6 बजे आपको एक छोटा सा और क्लास लेंगे जहां पे आप लोगों को हम बताएंगे चैप्टर वाइज इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन से हैं। अब यहां पे ये जो क्लास होगी ना वो एक डेढ़ घंटे की होगी। एक डेढ़ घंटे में बच्चे होगा क्या, मैं वो बता देता हूं आपको। वो होगा कि भाई फर्स्ट चैप्टर में से 2 एक्सरसाइजेस हैं, फॉर एग्जांपल के तौर पे हम बता रहे हैं, फर्स्ट एक्सरसाइज में से 2 एक्सरसाइज हैं, पहली एक्सरसाइज में ये 2 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, दूसरी एक्सरसाइज में से ये 2 क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, फिफ्थ एक्सरसाइज में से फिफ्थ जो चैप्टर है उसमें से तीन, तीन क्या है, तीन एक्सरसाइजेस हैं मिसलेनियस मिला के। पहले चैप्टर में पहली एक्सरसाइज में से ये ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है। होता क्या है, इसका रीजन क्या है, ये लाने का रीजन क्या है, देखो ऐसा होता है, कुछ बच्चे पता है क्या करते हैं, कुछ बच्चे करते हैं हाँ ठीक है क्लास भी हम लेंगे, हम खुद से भी पढ़ेंगे, बट जब हम खुद से पढ़ेंगे तो हम क्या करते हैं, पूरा पूरा चैप्टर को सॉल्व करना चाहिए, स्टार्ट कर देंगे। जैसे ट्रायंगल चैप्टर है, फर्स्ट एक्सरसाइज पूरी की पूरी करेंगे, सेकंड एक्सरसाइज पूरे के पूरे क्वेश्चंस, थर्ड एक्सरसाइज पूरे के पूरे क्वेश्चंस। तो बच्चे वो क्या है, वो टाइम वेस्ट कर रहे हो आप, है ना। कुछ एक ऐसे दो, दो तीन क्वेश्चंस बहुत मिलेंगे आपको जो कि बिल्कुल कॉन्सेप्ट वाइज रिपीटेशन है और बिल्कुल जो mcqs, mcqs बेस्ड क्वेश्चंस में आते हैं और वो mcqs बेस्ड क्वेश्चन हम रिवाइज कर चुके हैं। तो बार-बार उन्हीं क्वेश्चंस को करना, उन्हीं कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस को करना, एक ही टाइप के कॉन्सेप्ट वाले क्वेश्चंस को करना is not a गुड चॉइस, ठीक है। तो यहां वो चीज हम आपको प्रोवाइड करवाएंगे भाई, इस चैप्टर में ये दो एक्सरसाइजेस हैं, इनमें से ये ये क्वेश्चंस कर लो, ये ये क्वेश्चंस कर लो, सेम है, इतना बेड़ा पार आपका हो जाएगा। अगर जिस बच्चे ने सिर्फ इतना भी मान ली हमारी बात, सिर्फ इतनी बात मान ली, तो वो बच्चा याद रखना उसके 60 से लेके 65 मार्क्स कहीं भी नहीं गए हैं। ये हम 80 की बात कर रहे हैं, 80 मार्क्स की बात कर रहे हैं। 60 आउट ऑफ 60 से 65 मार्क्स कहीं भी नहीं गए हैं, मतलब 60 मार्क्स आप स्कोर कर सकते हो। हम 65 भी नहीं ले रहे, 60 ले रहे हैं, 60 मार्क्स आराम से स्कोर कर सकते हो अगर सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी के क्वेश्चंस और ये वाले क्वेश्चंस करके जा रहे हो तो, ठीक है। तो ये याद रखना। नेक्स्ट यहां पे हो गया 8 तारीख, 8 तारीख को, 8 तारीख तक का सारा कार्यक्रम पूरा हो गया। अब 9 तारीख की सुबह को आते हैं। 9 तारीख सुबह 10 बजे क्या बच गया भाई, 7 चैप्टर हमने यहां रिवाइज करे थे, अब 7 चैप्टर की बारी इधर पे है। रेस्ट जो चैप्टर्स आपके बच गए, trigonometry, some application of trigonometry, circle, area related to circle, surface area and volume, probability and surface area and volume, ये 7 चैप्टर आपके रिवाइज करवाए जाएंगे 10 बजे मॉर्निंग में। अब ये जो रिविजन होगी, ऑब्वियस सी बात है एक चैप्टर में थोड़ा तो टाइम लगेगा, है ना, 45 मिनट्स तो लगेंगे। तो ये जो क्लास होने वाली है बच्चा, ये लेंदी क्लास होने वाली है, है ना, महा महा मैराथन होगा, तो प्रिपेयर रहना अपना, ठीक है। अच्छा, फिर उसके बाद यहां तक, यहां तक हमारे सारे के सारे चैप्टर फिनिश हो जाएंगे, सब चैप्टर्स की हमें रिवीजन हो चुकी होगी, ठीक है। अब शाम को 6 बजे क्या होगा भैया, देखो ऐसा है, लास्ट जो सेक्शन ई होता है वहां पे आपकी केस स्टडी होती है, है ना। 3 क्वेश्चंस आते हैं केस स्टडी के, पता है ना सभी बच्चों को, केस स्टडी के 3 क्वेश्चन आते हैं, सेक्शन ई होता है, हर एक क्वेश्चन 4 मार्क्स का होता है जिसमें 3 क्वेश्चंस होते हैं, है ना। एक क्वेश्चन में पार्ट्स होते हैं 3, 1 मार्क्स का एक, 2 मार्क्स का एक और 1 मार्क्स का एक। हो सकता है 2 ही क्वेश्चन आए, 2-2 मार्क्स के चांसेस बहुत कम होते हैं, ठीक है। तो यहां से 12 मार्क्स आप कवर अप करके जाओगे, 12 मार्क्स कवर अप करके जाओगे, ठीक है। अगर सिर्फ ये देख लो और सिर्फ ये कर लो, इतने में आपका निश्चिंत हो जाओ, आपके 90% आ रहे हैं, इतने में ही, इतने में ही आपके 90% आ रहे हैं। ये था 90% कैसे स्कोर करोगे। इतनी जो क्लास हमारी 9 तारीख तक जो क्लासेस हैं, 9 तारीख के डे एंड तक आपके 90% मार्क्स आ चुके होंगे, ठीक है, 90%। बट 90% का कहने का मतलब हमारा 65 टू 70 मार्क्स, 72 मार्क्स तक आ चुके होंगे आपके, है ना। बट ज्यादा मेहनत कहां लगती है, ज्यादा मेहनत लगती है 70 से 80 मार्क्स लाने में, वो दो 10 मार्क्स होते हैं ना, उन्हें लाने में। वो मेहनत करेंगे हम द-, कौन सी तारीख को, 10 तारीख को वो मेहनत होगी हमारी, और जोरों शोरों से होगी। सबसे पहले मॉर्निंग के 10 बजे क्या होगा, ऑल इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, सारे के सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज चैप्टर वाइज, ठीक है, एंड थ्योरम्स, थ्योरम्स यहां मेंशन नहीं है बट दैट्स फाइन, कोई बात नहीं। अच्छा, उसके बाद, उसके बाद प्रीवियस 10 ईयर के repeated questions, most repeated questions कौन से आए हुए हैं लास्ट ईयर्स के, हम क्वेश्चन पेपर से रिसर्च करके लेके आएंगे भाई ये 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 क्वेश्चंस है जो मैक्सिमम टाइम रिपीट हो रहा है। एक दो क्वेश्चंस तो हमको वर्बली वैसे भी याद है, जैसे आपका होता है BPT, BPT basic proportionality theorem triangle chapter में कंफर्म आ ही रही है, कॉन्टिन्यूस आ रही है, वो तो 5 साल से लगातार ही आ रही है। 10 साल की बोलते हैं हम तो बोलते हैं 5 साल से लगातार ही आ रही है, और पिछले 15 साल का डाटा निकाल लोगे ना तो वो थ्योरम तो मतलब किसी ना किसी सेट में बीपीटी आई ही जाएगी, वो बीपीटी तो मान के चलो आएगी आएगी, है ना, 80 टू 90% चांसेस है कि बीपीटी आएगी आएगी। जैसे दूसरी थ्योरम क्या है, दूसरी थ्योरम आपकी सर्कल की होती है कि टेंजेंट और परपेंडिकुलर, टेंजेंट और रेडियस क्या होते हैं आपस में परपेंडिकुलर होते हैं, तो वहां से एक थ्योरम बन सकती है। एक प्रूव करने के लिए नहीं, क्वेश्चंस वहां से आ सकता है, ठीक है। सारे के सारे फॉर्मूलाज, इंपॉर्टेंट थ्योरम्स जो कि आ सकती हैं सॉल्व करने के लिए, वो हम करवाएंगे, ठीक है। अब यहां पे 10 बजे क्लास हो जाएगी, यहां पे हम बुलेट प्रूफ जैकेट आपको पढ़ा पहना चुके हैं, यहां तक आप बिल्कुल स्ट्रांग बन चुके हो, यहां पे आप बन चुके हो हल्क, क्या बन चुके हो, मार्वल का हल्क, हल्क बन चुके हो। यहां तक आप थे ब्रूस बैनर और यहां पे आप बन चुके हो हल्क, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा आपका धीरे धीरे, ठीक है। अब यहां पे हम आपको बनाएंगे अबोमिनेशन, है ना, हल्क का कंपटीटर है ना अबोमिनेशन, बट बड़ा है और उससे ज्यादा हेल्दी है, ठीक है। यहां हम आपको बना रहे हैं क्या, अबोमिनेशन, और फिर आगे में बना देंगे थैनोस, थैनोस बना देंगे फिर उसके बाद Thanos with 5 6 infinity stones, ठीक है। तो यहां क्या होगा भाई, sample paper, complete mathematics, sample paper, pyqs, previous year papers के questions, sample papers, additional sample papers and complete mathematics की रिवीजन होगी। मतलब यहां तक बने आप क्या, ब्रूस बैनर, यहां पे क्या बने हल्क, और यहां बन गए आप एबोमिनेशन से, जैसे एबोमिनेशन बनोगे हाफ ऑफ द क्लास में, और थैनोस बन जाओगे विद 6 इन्फिनिटी स्टोन्स, है ना, फिर यहां बन जाओगे आप थैनोस, फिर आपको कोई डिफीट नहीं कर पाएगा। इस क्लास के बाद आपको फिर कोई डिफीट नहीं कर पाएगा, फिर आप बिल्कुल हंगावली थंगावली सब जो जो होता है वो बन जाओगे, ठीक है। ये हो गया आपको 10 तारीख का सारा का सारा प्लान 10 तारीख तक। अब 11 तारीख को अगर आप बोलोगे, है ना, अगर आप बोलते हो हमें थैनोस नहीं बनना, हमें क्या बनना है, हमें थॉर बनना है, वो भी स्टॉर्म ब्रेकर के साथ, हमें बनना है थॉर, थॉर ने गला काटा था ना उसका, हमें बनना है थॉर। तो उस थॉर बनने के लिए आपको दिखाना पड़ेगा भाई आप लोग इंटरेस्टेड हो। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो गए तो 11 मार्च को मॉर्निंग में एक क्लास कर लेंगे, ठीक है, अगर आप लोग बोलोगे तो, बट उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है क्योंकि हम यहां तक आपको बहुत अच्छे तरीके से बता चुके होंगे। अब 11 मार्च को अगर आपको क्लास करनी है तो आपको कमेंट करना पड़ेगा और डेली क्लास लेनी पड़ेगी, अटेंड करनी पड़ेगी, हमें दिखेगा। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो, अगर आपका बहुत बढ़िया मन है तो हम बिल्कुल 11 तारीख को भी मॉर्निंग में 5 बजे या 4 बजे एक छोटी सी क्लास ले लेंगे, ठीक है। और फिर शाम को 3 बजे अगर आप लोग बोलो तो यहां हम पेपर की डिस्कशन करवा देंगे। भाई कौन बच्चा हल्क बना है, कौन बच्चा ब्रूस बैनर बना है, कौन बच्चा थानोस बना है या कौन बच्चा थॉर बना है, वो हम बताएंगे यहां पे तीन ग्यारह तारीख को 3 बजे। बट वो डिपेंड करेगा आपके ऊपर, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। अगर आप लोग बोलोगे हाँ भाई हमें सॉल्यूशन भी चाहिए, हमें पेपर का सॉल्यूशन भी चाहिए, तो आपको सॉल्यूशन भी मिलेगा, ठीक है। तो ये है एक कंप्लीट स्ट्रैटेजी, किस तरीके से आप प्रिपेयर करोगे अपने आप को 80 आउट ऑफ 80, 100 आउट ऑफ 100% लाने के लिए, ठीक है। हमारे साथ रहोगे, साथ पढ़ाएंगे, मस्ती करेंगे एंड बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों को करवाएंगे, ठीक है। तो ये एक छोटा सा गाइडेंस। अब मिलते हैं आज शाम को 6 बजे विद, विद ये क्या है, ब्रूस बैनर के साथ, ठीक है। चलो बच्चों, bye bye, tata, take care and मिलते हैं शाम को 6 बजे। तब तक के लिए टेक रेस्ट, थोड़ा पानी पियो, जूस पियो और थोड़ा सा स्लीप लो, एक नैप लो छोटा सा, ठीक है। फिर मिलते हैं और क्वेश्चंस करवाते हैं। चलिए धन्यवाद, थैंक यू बच्चों।